तीखे तेवर में प्रदर्शनकारी। छात्रों की मांग पूरी नहीं हुई तो करेंगे विधानसभा का घेराव। छात्रों की मांग कि हो जाए मुख्यमंत्री से मुलाकात। छात्रों का कहना कि दोषी विभागों और अधिकारियों को सजा दी जाए।
सर हम लोग पिछले दो साल से बहुत पीड़ित हैं, भटक रहे हैं, धक्के खा रहे हैं, यहाँ धरना कर रहे हैं, कभी एच आर टी पे, कभी यहाँ मुख्यमंत्री आवास, कभी शिक्षा मंत्री आवास, लेकिन हम लोग को केवल आश्वासन अब तक दिया गया है, हम लोग को नियुक्ति नहीं दी गई है। तो हम लोग बहुत पीड़ित हैं और बहुत दुखी हैं। तो हम लोग आज यहाँ आए हैं। अब हम लोग अनवरत धरना करेंगे जब तक हम लोग को नियुक्ति नहीं मिल जाती है।
राजधानी में तमाम कर्मचारी प्रदर्शन कर रहे हैं और जगह-जगह धरना प्रदर्शन हो रहा है। राजधानी लखनऊ के इको गार्डन में हम मौजूद हैं, जहां पर उनहत्तर हजार Shikshak Bharti वाले पिछले दो सालों से बैठे हुए हैं और इनकी एक भी मांग अभी तक पूरी नहीं की गई है। इन लोगों का साफ तौर पर कहना है कि हमारा एक डेडिकेशन अगर माननीय मुख्यमंत्री से मिल लेगा तो सारी की सारी समस्याओं का निवारण हो जाएगा, लेकिन अधिकारियों और जितने भी नीचे के मंत्री विधायक जो भी लोग बैठे हुए हैं वो इनकी बातों को नहीं सुन रहे हैं। तो चलिए हम अभ्यर्थियों के बीच चल रहे हैं, उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि क्या उनकी आगे की रणनीति रहेगी। आइए मेरे साथ। अमरिंदर जी, आज आठ तारीख है, क्या आगे की स्ट्रेटजी है आप लोगों की?
देखिए, हमने शासन प्रशासन और एलआईयू को सभी को हमने अपना मांग पत्र भेज दिया है और ये मांग है हमारी और हमारे बैनर में भी स्पष्ट लिखा है कि हम लोगों के एक डेलीगेशन को माननीय मुख्यमंत्री जी से मिलवाया जाए। हम लोग अब शिक्षा मंत्री, अधिकारी और जो ये विधायकगण हैं इन सबसे मिलना बंद करके सिर्फ और सिर्फ, चाहे दो महीने लगे चाहे दो साल लगे, हम लोगों को पूरा भरोसा है कि yogiadityanath जी से जिस दिन मुलाकात होगी हम लोगों को उस दिन न्याय मिल जाएगा। और हमको न्याय मिल चुका है। मोस्टली हमारा सिर्फ और सिर्फ नियुक्ति होना बाकी है, हमारी लिस्ट आ चुकी है और ये लिस्ट उनहत्तर हज़ार Shikshak Bharti में आरक्षण विसंगति के उपरांत लिस्ट आई है। सोचिए कि अधिकारियों की गड़बड़ी की वजह से, अधिकारियों की हिला हवाली की वजह से हम अड़सठ सौ अभ्यर्थी आज चयन से बाहर हैं और सरकार उसमें असमर्थता जता रही है कि नहीं ठीक है, हम कोर्ट में देखेंगे, कोर्ट में मामला चल रहा है, ये चल रहा है, वो चल रहा है। बताइए, गलती जो किया वो गलती मान लिया, गलती मान करके हम लोगों को नियुक्ति देना चाह रहा है, तो हम कोर्ट वोर्ट के चक्कर में क्यों पड़े? सरकार हमारी इतनी कमजोर थोड़ी नहीं है। yogiadityanath जी की बुलडोजर वाली सरकार है, उन अधिकारियों पे बुलडोजर चलाए जिन्होंने गलती की और हम लोगों को नियुक्ति दे दे। लेकिन इस तरीके से दुर्व्यवहार नहीं चलेगा, दोहरा चरित्र नहीं चलेगा कि जब पिछड़े दलितों को वोट लेनी होती है, पिछड़े दलितों की वोट लेनी होती है तो विधानसभा चुनाव होता है तो हमारी लिस्ट निकाल दी जाती है और हमको बताया जाता है कि नहीं आप तो हमारे कोर वोटर हैं, आ, आ, आपकी वजह से हम कभी आरक्षण पे कुठाराघात नहीं कर सकते और जब जिस दिन आ, उनकी सरकार बन जाती है तो फिर हम आपके हैं कौन। इस तरीके से हमारे साथ व्यवहार किया जाता है। और मुझे पता है कि ये सब जो अधिकारी हैं, जो ये मंत्री हैं, ये सब माननीय मुख्यमंत्री जी तक हमारी आवाज़ नहीं पहुंचा पा रहे हैं, हमारी बात नहीं पहुंचा पा रहे हैं। इस वजह से हमें नियुक्ति में देरी है। और हम लोग अभी दो दिन के लिए यहाँ बैठे हैं इस इको गार्डन में। दो दिन हम शासन प्रशासन एलआईयू के माध्यम से अपना मांग पत्र पहुंचाएंगे वहाँ पे। इसके बाद हमारी हमारी मांग नहीं पूरी होगी तो 11 तारीख को हम लोग विधानसभा या फिर माननीय मुख्यमंत्री जी के आवास पर हम लोग जाएंगे, वहाँ घेराव करेंगे, वहाँ निवेदन स्वरूप हम लोग अपनी मांग रखेंगे संवैधानिक दायरे में रह करके। जो हमारा नियुक्ति नहीं हो पा रही है उसके लिए हम लोग चाहेंगे कि माननीय मुख्यमंत्री जी से हमारी मुलाकात हो जाए और हम लोग जल्द से जल्द बेसिक में जाएं, क्योंकि बेसिक में शिक्षकों की कमी है। बेसिक में अगर इतने अड़सठ सौ शिक्षक जाएंगे तो उन नौनिहालों का भविष्य बनेगा। और हम लोग आ, तीन साल चार साल से मानसिक प्रताड़ना झेल रहे हैं। बताइए, सब गरीब के बच्चे हैं, हम लोग हाँ गरीब परिवार से आते हैं, पिछड़े हैं, दलित हैं, तो हमारी गलती ये थोड़ी नहीं है कि हमने पिछड़े दलित परिवार में पैदा होकर के पाप कर दिया कि आपको नियुक्ति से वंचित रखा जाएगा। बताइए, अगर किसी हम और किसी और वर्ग के रहे होते तो क्या हमको बाहर रखा जाता है? और हमारे जगह पे जनरल वर्ग के अड़सठ सौ लोग खुलेआम नौकरी कर रहे हैं और कोई बोल नहीं पा रहा है। मैं मान रहा हूँ कि सरकार मजबूर है, सरकार दबाव में है, सरकार ये सोच रही है कि अगर अड़सठ सौ लोगों को निकालेंगे, इन अड़सठ सौ को रखेंगे तो फिर से वही रायता फैल जाएगा, पॉलिटिकल लाभ हमें क्या मिलेगा। तो मैं कह रहा हूँ किसी को निकालने की जरूरत नहीं है ना, हम लोग ऐसी कोई मांग कर रहे हैं कि उनको निकाला जाए तब हमको रखा जाए। हम लोग ये चाह रहे हैं कि उनको ये सरकार के अधिकारियों की गलती है, अधिकारियों को बर्खास्त किया जाए, अधिकारियों को जेल भेजा जाए और उनको भी नौकरी दी जाए, हमें हमारी जगह पे अपॉइंट किया जाए, उनको अतिरिक्त पद विधानसभा में कैबिनेट में पास करके उनको अतिरिक्त जगह सीटें करके उनको रखा जाए। लेकिन हमें हमारा जो हक अधिकार संवैधानिक रूप से आरक्षण 27 परसेंट इक्कीस परसेंट जो मिला है उस अधिकार को हमको सरकार को देना पड़ेगा। अन्यथा की स्थिति में लोकसभा चुनाव है, जैसे पहले हम लोग लगातार पूरे प्रदेश पूरे देश में टहल टहल के हम लोगों ने पूरे देश के संगठनों को, पूरे प्रदेश के संगठनों को इकट्ठा किया था। यही इको गार्डन था कि तीस हजार, पैंतीस हजार, चालीस हजार लोग खड़े होकर के हमारी आवाज उठा रहे थे। फिर से वही काम करेंगे, एक एक दुकान, चाहे परचून की दुकान हो, चाहे अंडे की दुकान हो, चाहे सब्जी की दुकान हो, चाहे चाय की दुकान हो, हर दुकान पे उनहत्तर हजार Shikshak Bharti पोस्टर घोटाले के लगे होंगे।
फिर ये सरकार ये इल्ज़ाम हम लोगों पे ना लगाए कि नहीं आप लोग तो विभाग के लोग हैं, आप लोग विरोध क्यों कर रहे हैं, आप लोग दूसरे पार्टी से हैं। हम लोग तमाम रोज भाजपा नेताओं के यहाँ चरण वंदना करते हैं, लेकिन स्थिति ये है कि हमको हमारा न्याय नहीं मिल पा रहा है, तो हम मजबूर हैं।
हम्म,
हम लोग शासन प्रशासन की लाठी खाने के लिए तैयार हैं, जेल जाने के लिए तैयार हैं। आखिर हमें नौकरी नहीं मिलेगी इस उम्र में। अभी तो मान लीजिए ठीक है, हम लोगों की उम्र अभी है, हमारे तमाम साथी ऐसे हैं जो ओवर एज हो चुके हैं, हाँ, जिनके बाल बच्चे हैं, जो पढ़ने की कंडीशन में नहीं है, वो कहाँ जाएंगे।
हम्म, हम्म,
अब ये लास्ट भर्ती है हम लोगों के लिए, और दो साल तीन साल से इस उम्मीद में हम लोग पड़े थे कि नहीं हम लोग नियुक्ति मिलने वाली है, नियुक्ति मिल रही है। बताइए अब हम तैयारी करने के भी योग्य नहीं रह गए हैं। तीन साल चार साल से यहीं इको गार्डन में अघोषित जेल में हम लोग कैद हैं, सड़कों पे जा रहे हैं, अधिकारी मंत्री के यहाँ वो खा रहे हैं, तो कैसे हम लोग, और मानसिक रूप से बहुत प्रताड़ित हैं हम लोग, मानसिक रूप से एकदम विक्षिप्त हो चुके हैं हम लोग।
अमरेंद्र जी, एक मेरा प्रश्न है, जिस तरह से और भी लोग प्रदर्शन कर रहे हैं पूरे राजधानी में, अभी कर्मचारी नगर निगम के और एलडीए के भी बैठे हुए हैं, इको गार्डन, रामाबाई और अंबेडकर पे, दस नब्बे पे सभी जगह उन लोगों का प्रदर्शन चला। उन लोगों की भी यही मांग है कि अधिकारियों को दोषी वो लोग ठहरा रहे हैं, सरकार को नहीं ठहरा रहे हैं, अधिकारियों को दोषी ठहरा। आप लोग भी अधिकारियों को ही दोषी ठहरा रहे हैं, तो क्या लगता है कि किस तरह से अब सरकार इस पर एक्शन लेगी?
अरे बिल्कुल मुझे भरोसा है, क्योंकि देखिए अभी जो हमारी बात जाती है वो अधिकारियों तक सीमित हो जाती है, शिक्षा मंत्री तक सीमित हो जाती है। अब मुझे भरोसा है ऐसे ऐसे ये कृत्य हमारे साल हमारे साथ डेढ़ साल पहले भी हुआ, हम लोग लगातार इसी इको गार्डन में बैठे रहे, हमारी बात मुख्यमंत्री जी तक पहुंची नहीं। जब माननीय मुख्यमंत्री जी तक पहुंची, उन्होंने हमारे डेलीगेशन को बुलाया और त्वरित दो दिन के अंदर हमारी लिस्ट निकाल दी गई। वो तो हमारे साथ दुर्भाग्य कहिए, कुछ भी कहिए कि चुनाव आचार संहिता लग गई, नहीं तो अभी हम लोग बेसिक में शिक्षक होते और आपके सा, सामने यहाँ न बैठे होते। हम लोग जान रहे जिस दिन हमारे मुखिया, हमारे मुख्यमंत्री जी के पास हमारी बात पहुंच जाएगी, मुझे पूर्ण विश्वास है कि हमें न्याय मिल जाए। लेकिन दूसरा पहलू ये है इसमें कि बताइए, जो गलती किया है, जो हमारे आरक्षण को छीना है, जो हमारी सीटों को छीना है, जो हमारी नौकरी को छीना है, वो अधिकारी हैं। वो अधिकारी तो मुख्यमंत्री जी को यही बताएंगे ना, नहीं नहीं मुख्यमंत्री जी बस कोर्ट में मामला चल रहा है, इनको ऐसे कर देंगे, ये कर देंगे, नियुक्ति दे देंगे। वो तो जान रहे हैं ना, जिस दिन नियुक्ति मिल जाएंगी वो लोग चोर साबित हो जाएंगे ना, और चोर साबित हो चुके हैं, लिस्ट जारी कर ली है,
हम्म, हम्म,
लेकिन डर रहे हैं कि अगर जिस दिन साबित हो जाएगा उस दिन मुख्यमंत्री जी जेल भेजेंगे, और इंतजार हम कर रहे हैं कि कब हमको नियुक्ति देंगे, कब उनको जेल भेजेंगे। और पिछड़े दलित पूरी तरीके से भारतीय जनता पार्टी के जय जयकार करेंगे, माननीय मुख्यमंत्री जी की जय जयकार करेंगे। माननीय मुख्यमंत्री जी जिस पार्टी में रहे, जरूरी थोड़ी नहीं, मैं मैं जानता हूं कि माननीय मुख्यमंत्री जी न्यायप्रिय हैं, वो किसी पार्टी के इंसान नहीं है, वो सबके मुख्यमंत्री हैं, और मुझे पता है कि जल्द से जल्द हम लोगों को न्याय मिलेगा।
हम्म।
क्या लग रहा है?
मुझे पूर्ण विश्वास है उत्तर प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री माननीय yogiadityanath महाराज पर हम लोगों के साथ बहुत जल्द न्याय होगा।
हम्म, हम्म।
और हम 6800 की लिस्ट में सिलेक्टेड ओबीसी एससी आरक्षण पीड़ित अभ्यर्थियों के साथ जल्द न्याय होगा। हालांकि अभी तक हमारी बात माननीय मुख्यमंत्री महोदय तक पहुंच नहीं पा रही है।
हम्म।
जिस दिन माननीय मुख्यमंत्री महोदय से हमारे डेलीगेशन की मुलाकात होगी, बहुत जल्द हम लोगों को न्याय मिलेगा।
हम्म, हम्म।
भले ही मैटर कोर्ट में चल रहा है, लेकिन माननीय मुख्यमंत्री महोदय के दिशा निर्देश में हम लोगों को अतिशीघ्र न्याय मिलने की पूरी पूरी उम्मीद है।
हम्म। जी, क्या लगता है किस तरह से न्याय मिलेगा?
अब देखिए, हम लोग आज दो ढाई साल से यहाँ पर इको गार्डन अघोषित जेल में बैठे हैं।
हम्म, हम्म।
हम लोगों को पूर्ण विश्वास है, हम लोगों की बात जो है मुख्यमंत्री तक नहीं पहुँच पा रही है और ये अलाउ जो है ये मंत्री तक ही बात सीमित रह जाती है। जिस दिन मुख्यमंत्री के पास हम लोगों की पहुँच जाएगी बात, वो हम लोगों को जल्द से जल्द न्याय देंगे।
महिलाएं भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी हम बात करेंगे, जानेंगे कि किस तरह से अब आगे का इन लोगों का कार्यक्रम रहेगा, जिस तरह से yogiadityanath तक इन लोगों की बात नहीं पहुंच पा रही है, किस तरह से इनकी बात पहुंचेगी।
जी सर, हम लोग पिछले दो साल से बहुत पीड़ित हैं। वैसे तो ये वैकेंसी 2019 की है, तो तब से आरक्षण घोटाला हुआ था, तो हमारे भाई बहन सब लोगों ने दो साल लगभग धरना दिया।
हम्म। कैमरे की तरफ।
तो धरना देने के बाद फिर एक डेलीगेशन मुख्यमंत्री से मिला, तो मुख्यमंत्री ने आदेश दिया, तो एक अड़सठ सौ की लिस्ट आई।
हम्म।
लिस्ट आई, लेकिन उसको फिर हम लोगों को ज्वाइनिंग नहीं दिया गया। कभी कोर्ट के माध्यम से लटका दिया गया जनरल वाले, या यूँ कहें तो अधिकारियों की मिलीभगत की वजह से कोर्ट में जाके ये लिस्ट फंस गई।
हम्म, हम्म।
हम लोग तब से भटक रहे हैं, कभी धक्के खा रहे हैं, यहाँ धरना कर रहे हैं, कभी एस आर टी पे, कभी ल-, यहाँ मुख्यमंत्री आवास, कभी शिक्षा मंत्री आवास, लेकिन हम लोग को केवल आश्वासन अब तक दिया गया है, हम लोग को नियुक्ति नहीं दी गई है। तो हम लोग बहुत पीड़ित हैं और बहुत दुखी हैं। तो हम लोग आज यहाँ आए हैं। अब हम लोग अनवरत धरना करेंगे जब तक हम लोग को नियुक्ति नहीं मिल जाती है। और हम लोग पूरी कोशिश करेंगे कि हमारे एक डेलीगेशन मुख्यमंत्री से मिलवा दिया जाए, जिससे हम लोगों को न्याय मिल जाए। और जब तक न्याय नहीं मिलता है तब तक हम लोग यहीं लखनऊ की सड़कों पे अब धरना अनवरत करेंगे। जब तक नियुक्ति नहीं मिलती है तब तक हम लोग यहाँ से जाएंगे नहीं, अपना हक अधिकार लेके जाएंगे। हम पिछड़े दलित हैं, हम लोग का हर तरीके से शोषण किया जा रहा है। हम लोगों की जगह दूसरे लोग जनरल वाले नौकरी कर रहे हैं, हम लोग यहाँ अपना पैसा समय सब कुछ बर्बाद कर रहे हैं। हमारी जगह वो लोग सैलरी पा रहे हैं, ऐशो आराम से रह रहे हैं और हम लोग यहाँ भटक रहे हैं। तो सर, आपके माध्यम से हम यही कहना चाहेंगे कि हम लोगों की एक डेलीगेशन मुख्यमंत्री से मिलवा दिया जाए, जिससे हम लोगों के साथ न्याय हो सके।
तो ये जितने भी अभ्यर्थी हमारे साथ थे, इनका अब साफ तौर पर कहना है कि मुख्यमंत्री तक हमारे एक डेडिकेशन को मिलवाया जाए, क्योंकि अधिकारी, मंत्री, विधायक से ये लोग परेशान हो गए हैं। इनकी किसी भी तरह की समस्या की सुनवाई नहीं की जा रही है।
और इन लोगों का साफ तौर पर यह भी कहना है कि अब अगर हमारी बात सरकार नहीं सुनेगी तो अब हम प्रदर्शन करेंगे और सड़कों पर उतरेंगे और मुख्यमंत्री आवास या फिर विधानसभा का घेराव करेंगे। अब देखने वाली बात ये होगी कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogiadityanath कब तक इन लोगों की बातों को सुनते हैं और इन लोगों की नियुक्ति की मांग को पूरा करते हैं। राजधानी लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट सूरज के साथ स्पर्श गुप्ता, Tv24।